Hello friends, welcome to New OXFORD EDUCATION. चलिए हम आज मैथ का प्रैक्टिस सेट नंबर आपका टू बनाने जा रहे हैं। इससे पहले हम आप लोग के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर वन बना चुके हैं, इसे आप ज़रूर देख लीजिएगा, तभी आपका ये वीडियो समझ में आएंगे। क्योंकि आपको Basic से सीखने के लिए आपको वन फर्स्ट आपका प्रैक्टिस सेट देखना पड़ेगा, इसके बाद आप ये देखिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। आपको रीजनिंग में प्रॉब्लम है तो आपको रीजनिंग का भी आपको हम सात से आठ प्रैक्टिस सेट करवा चुका हूँ। ये आप प्रैक्टिस सेट जाकर प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा, वहाँ से आप रीजनिंग भी बना सकते हैं। तो चलिए हम आज शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन आपका है कि यदि x अनुपात y दिया है कितना सिक्स अनुपात फाइव तथा z अनुपात y दिया है आपका नाइन अनुपात पच्चीस, तो x और z का अनुपात क्या होगा। देखिए कैसे करेंगे हम इसको। देखिए आपका x अनुपात y दिया है सिक्स अनुपात फाइव, ठीक है, और आपका दिया है z अनुपात y दिया है नौ अनुपात पच्चीस। अब देखिए आप कि यहाँ आपका y है तो यहाँ कितना दिया, y के सामने पाँच है, यहाँ आपका y है इसके सामने कितना है पच्चीस है। तो आपका दोनों आपका y ही है, लेकिन दोनों का वैल्यू आपका क्या है अलग अलग है, ऐसा नहीं हो सकता। तो ऐसे करेंगे हम कि यहाँ अभी हम पच्चीस लाएंगे, आप बनाएंगे किसी तरह से बनाएंगे पच्चीस, तो इसमें हम पाँच से गुना कर दे तो कितना आ जाएगा पाँच पच्चीस आ जाएगा। तो देखिए आप दोनों में लेकिन गुना करेंगे तो छः पंचे तीस हो गया और पाँच पच्चीस हो गया। ये कितना था नाइन अनुपात पच्चीस है। इसमें कुछ नहीं करेंगे क्योंकि इसमें आपको ऐसे बराबर आ गया। तो यहाँ भी पच्चीस है, यहाँ भी पच्चीस अब हो गया, यानी y का वैल्यू यहाँ से क्या आ गया पच्चीस है, दोनों जगह आप सेम आ गया। अब आपका इक्वेशन बैलेंस में आया है, ठीक है। अब देखिए x के सामने आपका क्या है तीस है, y के सामने कितना है पच्चीस है और z के सामने कितना है नाइन है। यानी देखा जाए x Y Z का अनुपात तो हो जाएगा आपका तीस अनुपात पच्चीस अनुपात नौ। लेकिन हमसे क्या पूछा जा रहा है, हमसे पूछा जा रहा है x अनुपात z। तो आपका x कितना है तीस है और z कितना आपका नाइन है। तो x अनुपात z कितना हो जाएगा तीस अनुपात नाइन हो जाएंगे। x अनुपात z कितना हो जाएगा आपका तीस अनुपात नाइन हो जाएंगे। अब देखिए ये किसी ऑप्शन में नहीं दिख रहा है, तो आपको दिखना चाहिए कि ये देखिए आप तीन से कट रहा है, तीन नाइन तीस, तीन तिया नौ, तो रेशियो होता है आपका सिंपलेस्ट फॉर्म में। तो सिंपलेस्ट फॉर्म में कर दिए हम, तो ये आपका आ गया यहाँ पर दस, यहाँ आ गया आपका तीन, यानी दस अनुपात तीन हो जाएंगे आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर टू है। क्वेश्चन आपका है कि पैंतीस, उनचालीस, इकतालीस, छियालीस, सत्ताईस तथा एक्स का औसत आपका अड़तीस है, तो एक्स का मान क्या होगा। सिंपल क्वेश्चन आपका है। देखिए किसी भी संख्या का आपका औसत निकालना हो तो आपका किसी संख्या का औसत होता है कि सभी संख्याओं का योग बटे कुल संख्या, जितने संख्याएं सभी को आप ऐड कर दीजिए और जितने संख्या उसे आप डिवाइड कर दीजिए। तो देखिए इसका औसत हम कैसे निकालेंगे, तो औसत आपका आसान है, आपको यहाँ पर औसत निकालना है तो औसत बड़ा हो जाएगा कुल संख्या का योग, सभी संख्या को आप ऐड कर दीजिए, पैंतीस प्लस उनचालीस प्लस इकतालीस प्लस छियालीस प्लस सत्ताईस प्लस एक्स करेंगे बाय कितना संख्या आपका एक दो तीन चार पाँच छः, छः संख्या है बटे छः कर देंगे। ये आपका क्या है औसत, कितना ये औसत आपका अड़तीस है, तो बराबर हम अड़तीस कर देंगे। तो आप ऐसे कीजिएगा, सभी संख्या को ऐड कर दीजिएगा, बट्टे सिक्स कीजिएगा बराबर अड़तीस कीजिएगा, यहाँ से आपका एक्स का वैल्यू आ जाएंगे। चलिए हम इस सभी को ऐड करते हैं। आप सभी को ऐड कीजिएगा, ये पैंतीस, उनचालीस, इकतालीस, छियालीस और सत्ताईस को, तो आपको आ जाएगा एक सौ अट्ठासी। क्या आएगा एक सौ अट्ठासी। अब प्लस आपका क्या है एक्स है, एक्स हो जाएगा। अब बट्टे सिक्स था तो बट्टे सिक्स हो जाएंगे, बराबर थर्टी एट है, थर्टी एट हो जाएंगे। यहाँ से हम करेंगे तो क्या आएगा, हमको आएगा एक सौ अट्ठासी प्लस एक्स बराबर, यहाँ से आप कीजिएगा तो कोना कोने गुना हो जाएगा, यानी अड़तीस को छः से गुना कीजिए, अड़तीस को हम छः से गुना करते हैं तो आपको आता है दो, दो सौ, आपका आता है दो सौ अट्ठाईस आता है। कितना आता है दो सौ अट्ठाईस आता है। या क्या आपका यहाँ से एक्स के वैल्यू नहीं आ जाएंगे, यहाँ पर आप एक्स निकालिए तो क्या होगा दो सौ अट्ठाईस, ये जाएगा आपका इस साइड माइनस हो जाएंगे, दो सौ अट्ठाईस माइनस एक सौ अट्ठासी क्या हो जाएंगे आपका एक्स का वैल्यू क्या आ जाएंगे आपका आ जाएगा दो सौ अट्ठाईस माइनस एक सौ अट्ठासी, ये आ जाएगा आपका फोर्टी, कितना गया चालीस, ऑप्शन आपका ए हो जाएंगे। तो किसी संख्या का आपको एवरेज निकालना है तो सभी संख्या कुल संख्या को योग बटे कुल संख्या होता है, इसे आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर थ्री। यहाँ देखिए आप कि कह रहा है कि one three comma five comma seven comma nine और अलेवन डॉट डॉट पच्चीस संख्याओं का औसत होगा, कितना होगा। अब देखिए ये क्या आपका है, ये सभी आपका विषम संख्या है। देखिए वन थ्री फाइव ये सभी आपका विषम संख्या है। तो एक चीज़ आपको पता होगा कि एन विषम संख्याओं, याद रखिएगा आपको, एन विषम संख्याओं का औसत क्या होता है, एन ही होता है।
एन विषम संख्याओं का औसत आपका एन ही होता है, तो आपका जितना संख्या रहेगा आपका विषम में उतना ही इसका औसत भी आएगा। यानी कितना संख्या का रहा है आपका, 25 संख्याओं का औसत कर रहा है, तो आपका आंसर क्या होगा, 25 ही होगा। ऐसे क्वेश्चन में आपको पेन चलाने के ज़रूरत भी नहीं है। अब कहिए सर ये कैसे होता है कि जितना विषम संख्या उतना ही इसका औसत होता है। तो देखिए एक तरीका आपका ये है कि देखिए एन विषम संख्याओं का योग आपका एन स्क्वायर होता है। हम जानते हैं कि औसत क्या होता है, कुल संख्या के योग बटे कुल संख्या। तो एन संख्या के आपका सम कितना है, एन विषम संख्याओं का योग आपका एन स्क्वायर है, तो हम इसमें एन से डिवाइड करेंगे तो आपका एन एन एक कैंसिल हो जाएगा, एक ही एन आपका बचेगा। ये भी समझ सकते हैं। इससे आपको समझ में नहीं आता है तो चलिए हम एक एग्जाम्पल लेकर आपको दिखाते हैं। देखिए मान लीजिए ये आपका एक वन और थ्री क्या है, दो आपका विषम संख्या है, कितना आपका, तो दो विषम संख्या है। इसका औसत हम क्या बता रहे हैं आपका, कितना संख्या है, दो है, तो इसका औसत भी दो ही आएगा, आएगा कि नहीं, इसका औसत दो आना चाहिए। अभी तक हम ये बताया ना कि जितना विषम संख्या होगा उतना ही उसका औसत होगा, ये आप याद रखिए। तो अब देखिए हम इसका बनाते हैं, वन और थ्री का औसत कैसे निकालेंगे, तो वन प्लस थ्री कर देंगे, और कितना संख्या है, दो है, तो दो से डिवाइड कर देंगे, तो तीन एक चार, और चार बटे दो, दो दूनी चार आ गया, कितना आया, दो आया। तो हम इतना करने क्यों जाएंगे, इसीलिए आप ध्यान रखिए कि जितने आपका विषम संख्या होगा उसका उतना ही औसत होगा, ठीक है, ये आप याद रखिए। इसमें कितना संख्या था, 25 था, तो आपका 25 ही इसका औसत हो जाएंगे, ऑप्शन आपका बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर फोर। ये देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न आपका है। क्वेश्चन है कि कह रहा है छः आदमी छः आदमी दिन में चौदह घंटे काम करके किसी कार्य को बारह दिन में पूरा करते हैं। ध्यान से सुनिए, सोलह व्यक्ति चौदह घंटा प्रतिदिन कार्य करता है तो किसी कार्य को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं। कह रहा है अट्ठाईस आदमी दिन में बारह घंटा कार्य करके उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे। अब देखिए सिंपल प्रश्न आपका है कि देखिए सोलह आदमी है, ठीक है, हम टोटल आवर निकाल लेंगे, ठीक है। सोलह आदमी है, चौदह घंटा प्रतिदिन काम करता है, यानी आपका इतना काम हुआ। अब कितना दिन में काम पूरा होता है आपका, बारह दिन में काम पूरा होता है। तो टोटल आपका घंटा कितना हो गया, ये हो गया आपका वो टोटल आवर हो गया। इधर भी आप टोटल आवर के बराबर कर दीजिए। आपका देखिए अट्ठाईस आदमी है, ठीक है, तो आपको बारह घंटा कार्य करता है, इतना हो गया। आकार के कि बारह घंटे कार्य करते हैं, अगर कितने दिन चलेगा आपको हम पता नहीं कितना दिन काम हुआ, तो आप इसे आप टी मान लीजिए, ठीक। आप कीजिए उसको काट दीजिए, चौदह दूनी अट्ठाईस, बारह बारह कट गया आपका, यहाँ दो बचा, दो से सोलह, दो अट्ठे सोलह, यानी आपका यहाँ से टी के वैल्यू आ गया कितना, एट आ गया। कितना आ गया आपका, एट आ गया। यानी इसका आंसर क्या हो जाएंगे आपका, ऑप्शन डी हो जाएंगे आठ दिन।
क्या किए, कुछ नहीं किया, आपको सभी इस तीनों का आप मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। सोलह गुने चौदह गुने बारह बराबर, इधर भी सबको गुना कर दीजिए, अट्ठाईस गुने बारह गुने, हमको पता नहीं कितना समय लगेगा तो टी मान लिए। आप देखिए बारह बारह कट गया आपका, चौदह दूनी अट्ठाईस कट गया, दो से आपका सोलह कट गया, दो अट्ठे सोलह, यहाँ से आपका टी का वैल्यू क्या आ गया आपका एट आ गया, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है question number five. Question number five है कि देखिए दो व्यक्तियों का आयु का अनुपात फाइव अनुपात नाइन है, ठीक है। दो व्यक्ति है, मान लीजिए कोई ए है एक कोई बी है, इसका अनुपात दिया है पाँच अनुपात नौ, फाइव अनुपात नाइन है, ठीक है। क्या दिया है फाइव अनुपात नाइन। करा इनमें से एक की आयु दूसरे से चालीस वर्ष अधिक है। इसमें देख सकते हैं आप कि बी का आयु क्या है, अधिक है किससे, ए से। कितना अधिक है यहाँ पर, तो चार का अंतर है। कितना का अंतर है आपका, चार का अंतर है। तो आप देखिए चार का अंतर है, वही दिया हमको कितना, चालीस का। एक का जो एज है दूसरे से आपका चालीस अधिक है, तो चालीस अधिक है, यहाँ नहीं, यहाँ पर देखिए कितना अधिक है, तो आपका चार ही अधिक है, यानी चार के बराबर आपका हो गया कितना, चालीस हो गया। तो एक के बराबर कितना होगा आपका, दस चौक चालीस, दस हो जाएगा। एक किसके बराबर हो जाएगा आपका, दस हो जाएंगे। तो आपका यहाँ कितना है, पाँच है, तो आपका पाँच किसके बराबर हो जाएंगे आपका, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, आपका हो जाएंगे चार है किसके बराबर, चालीस के बराबर, एक हो जाएगा आपका दस के बराबर। अनुपात क्या आपका पाँच अनुपात नाइन, यानी एक हो गया दस पंचे पचास, और बी का हो गया आपका, बी का हो गया आपका दस नब्बे नब्बे, यानी आपका ए का आयु आ गया पचास वर्ष और आपका बी का आयु आ गया कितना, नब्बे वर्ष। क्या करा क्वेश्चन, उनका आयु का योग कितने वर्ष होगा, तो दोनों का आप क्या कीजिए ऐड कर दीजिए, तो नब्बे प्लस पचास कितना होता है आपका, एक सौ चालीस होते हैं, यानी आपका ऑप्शन नंबर ए आ जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए आ जाएंगे। चलिए हम एक बार फिर देखते हैं दूसरे तरीका से, यदि आपको इसमें समझ में नहीं आया होगा तो हम दूसरा तरीका देखेंगे, कोई नहीं। अब देखिए दो व्यक्तियों का आपका औसत कितना दिया, सॉरी अनुपात कितना दिया, पाँच अनुपात नौ, तो हम मान सकते हैं भाई ये एक मान लीजिए, तो इसका आयु लिखेंगे तो फाइव एक्स लिखेंगे, क्योंकि नियतांक आपको एक्स लेना पड़ेगा, ठीक। तो बी का हम कितना हो जाएगा, तो बी का हो जाएगा आपका नाइन एक्स हो जाएगा, ठीक। इसका फाइव एक्स, इसका नाइन एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम, कह रहा दोनों का अंतर कितना आपका, यानी एक का आयु दूसरे से कितना अधिक है, चालीस अधिक है। तो आप देख सकते हैं किसका अधिक है, तो भाई बी वाला का अधिक है, कितना अधिक है, तो यहाँ पर आपका यानी नाइन एक्स में से फाइव एक्स जाएगा तो फोर एक्स बचेगा, यानी फोर एक्स अधिक है, तो वही अधिक आपका कितना दिया है, चालीस दिया है, यानी फोर एक्स बराबर कितना हो गया आपका, चालीस हो गया। तो यहाँ से एक्स बराबर क्या आएगा आपका, टेन आ जाएगा, कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा।
अब हमको एज निकालना है दोनों का, तो आप क्या करेंगे, यहाँ फाइव एक्स है तो एक्स का वैल्यू हमको आ गया कितना, टेन आ गया, तो यानी ए का आयु आयु आ जाएगा आपका पाँच दाइन पचास आ जाएगा। बी का आयु कैसे आएगा, तो इसमें भी आप एक्स के गुना करेंगे यानी टेन से, तो नौ दाइन नब्बे आ गया, यानी ए का आयु आ गया आपका पचास, बी का आ गया नब्बे। हमको पूछ रहा है दोनों का योग, तो हम क्या करेंगे, दोनों को ऐड कर देंगे, ए प्लस बी बराबर ए प्लस बी बराबर पचास प्लस नब्बे, पचास नब्बे होता है आपका एक सौ चालीस, यानी आपका ऑप्शन ए आ जाएंगे। तो आपको जैसे समझ में आए वैसे समझिए। आपको एक्स मान के बनाना आता है तो आप एक्स मान के बनाइए, नहीं तो हम ऐसे भी बना सकते हैं। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब देखिए ये क्वेश्चन आपका है कि कह रहा है कि किसी वस्तु को 25% के छूट पर छत्तीस सौ रुपया में बेचा गया तो उसका अंकित मूल्य क्या था। अब सोचिए कि कोई भी वस्तु आप कोई भी वस्तु था इसका, ठीक है, ये मान लीजिए एक सौ रुपया दाम था, ठीक, उस पर क्या किया भाई साहब, पच्चीस परसेंट डिस्काउंट दे दिया वो, ठीक, पच्चीस परसेंट डिस्काउंट दे दिया और उसे बेच दिया कितना, कितना में, छत्तीस सौ में बेच दिया। तो आपसे कह रहा है कि जिस रुपया पर डिस्काउंट दिए हैं वो रुपया क्या होगा। चलिए ठीक है, मान लीजिए एक्स से मानते हैं हम, चलिए एक्स रुपया था मान लीजिए पहले आपका, क्या किए उसमें पच्चीस परसेंट इस पर डिस्काउंट दिए और उसके बाद बेचे हैं कितना में, छत्तीस सौ में बेचे हैं। तो कह रहा है जो ये एक्स है आपका अंकित मूल्य ये कितना होगा। तो आसान आपका देखिए हम कैसे बनाएंगे। आपका सिंपल लेना है आपका हमेशा कि यहाँ पर देखिए पच्चीस परसेंट डिस्काउंट दे रहा है, यानी आपका हंड्रेड परसेंट लेना है आपको क्या, अंकित मूल्य, ठीक है, हंड्रेड परसेंट था, इसमें से पच्चीस आपको डिस्काउंट दे दिए तो पच्चीस परसेंट आप माइनस कर दीजिए, आपके पास कितना बचा तो सेवेंटी फाइव परसेंट बचा, ठीक है, सेवेंटी फाइव परसेंट बचा, यानी इतना ही में हम क्या किए हैं, बेचे हैं। तो सेवेंटी फाइव कितना बेचे हैं, छत्तीस सौ में, यानी आपका सेवेंटी फाइव परसेंट हो गया छत्तीस सौ के बराबर। तो आप क्या कीजिए, यहाँ से एक परसेंट निकालिए, फिर आप हंड्रेड परसेंट निकाल लीजिए, आपका अंकित मूल्य आ जाएंगे। देखिए पचहत्तर परसेंट आपका हो गया कितना, छत्तीस सौ, ठीक, आपका एक परसेंट कितना हो जाएगा आपका छत्तीस सौ बटे पचहत्तर हो जाएंगे। आपका सौ परसेंट निकालेंगे तो क्या करेंगे हम, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे और क्या करेंगे, ठीक है, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, तीन से काट दीजिए, बारह तिया छत्तीस, ठीक, यहाँ पर आपका कितना है चार है, तो बारह चौक अड़तालीस सौ आ जाएंगे आपका आंसर। क्या आ जाएंगे आपका अड़तालीस सौ आपका आंसर आ जाएंगे।
I hope आप लोग समझ गए होंगे। सिंपल आपका भाई साहब क्वेश्चन करा पच्चीस परसेंट छूट पर, पच्चीस परसेंट छूट पर हम इतना में बेचते हैं, तो भाई साहब एक सौ में पच्चीस परसेंट हम डिस्काउंट करेंगे तो बचेगा कितना, पचहत्तर परसेंट तो बचेगा, यानी पचहत्तर परसेंट हमको दिया है कितना, छत्तीस सौ दिया है, ठीक है, पचहत्तर परसेंट हमको छत्तीस सौ दिया है, तो हमको सौ परसेंट निकालना है, तो सौ परसेंट कैसे निकालेंगे, पहले एक परसेंट निकाल लेंगे तो छत्तीस सौ बट्टे हो जाएगा आपका कितना, छत्तीस सौ बट्टे हो जाएगा आपका पचहत्तर, इसमें गुना कर देंगे कितना, हंड्रेड से, आपका आंसर आ जाएगा। तो अब इतना भी करना तो आपको आता होगा, ऐसे हम कैलकुलेट कर दिए हैं, कितना आ जाएगा आपका अड़तालीस सौ आ जाएंगे, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए सेवन में क्या है आपका कह रहा है कि पाँच घंटे पाँच घंटे एक साथ बजना शुरू करते हैं, ठीक है, पाँच घड़ी है मान लीजिए आपका, एक साथ ये बजना शुरू करते हैं, कह रहा है शुरू करते हैं और छः सात आठ नौ बारह सेकंड के अंतराल पर बजते हैं, यानी पहला घड़ी है वो आपका छः सेकंड बजता है, दूसरा आपका सात सेकंड में बजता है, तीसरा आपका आठ सेकंड में बजता है, चौथा आपका नौ सेकंड बाद बाद बजते हैं और आपका पांचवा जो है वो बारह सेकंड के बाद बजते हैं। तो कह रहा है दोबारा जो बजेंगे वो एक साथ कब बजेंगे, दोबारा एक साथ कब बजेंगे। तो ऐसा क्वेश्चन क्या कीजिएगा, कुछ नहीं कीजिएगा, सिंपल आपका सभी का आप एलसीएम ले लीजिए, ठीक है, क्या लेना आपको, एलसीएम करना है। एलसीएम करना तो आता होगा, I hope आप लोगों को। एलसीएम कर दीजिए आप, क्या कीजिए पहले दो से लगाइए, तीन हो जाएंगे, एक सेकेंड आपका यहाँ पर क्या आएगा, तीन आएगा, यहाँ आपका सात आएगा, यहाँ चार आएगा, नाइन आएगा, सिक्स आएगा। फिर आप क्या कीजिए थ्री से लगा दीजिए, नहीं तो टू से भी लगा सकते हैं आप, टू से लगाएगा तो आपका ये थ्री आ जाएगा, यहाँ सेवन आ जाएगा, टू आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। आप एक बार क्या कीजिए फिर थ्री से लगा दीजिए, आप एक बार थ्री से लगाइएगा तो आपका आंसर आ जाएंगे। इससे क्या करना है, एलसीएम निकालना, सिंपल है। इसका एलसीएम जो आएगा वही इसका आंसर होगा, इसका एलसीएम जो आएगा वही इसका आंसर होगा। एक सेकेंड निकाल ले देते हैं आपको कि छः सात आठ नौ बारह, ठीक है, आप लगेगा दो से तो आएगा आपका तीन सात चार नाइन सिक्स आएगा, ठीक है। फिर आप लगेगा दो से तो तीन सात दो दो नाइन तीन आएगा। एक बार आप लगाइए तीन से तो तीन सात दो तीन चार नौ तीन एक तीन, कितना आएगा आपका, देखिए दो गुने दो, दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह तीन दूनी छः, बारह छः के बहत्तर और गुने सात, बहत्तर गुने सात कीजिए, बहत्तर गुने आप सात कीजिए, सात दूनी चौदह हासिल एक आ जाएगा, सात सत्तर उनचास एक पचास आ जाएगा। यानी आप एलसीएम कीजिएगा तो आपको आएगा पाँच सौ चार, क्या आएगा आपका पाँच सौ चार सेकेंड। तो पाँच सौ चार सेकेंड के बाद ये दोबारा एक साथ बजेंगे। तो ऐसा प्रश्न आपको जब भी दिखे तो कुछ नहीं करना, हमको क्या करना है, हमको एलसीएम ले लेना है, ठीक है। जो आपको एलसीएम आएगा वही इसका आपका आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है question number eight. Question number eight में देखिए आपका है, क्वेश्चन नंबर एट में देखिए आपका ए अनुपात बी दिया है कितना, थ्री अनुपात फोर, आपका बी अनुपात सी दिया आपका फोर अनुपात फाइव दिया है। तो आपसे कह रहा है कि ए बी सी का अनुपात क्या होगा। ये तो आपका सिंपल ही प्रश्न हो गया, क्योंकि आपका देखिए ए अनुपात आपका कितना दिया है, बी दिया है आपका तीन अनुपात चार और आपका बी अनुपात सी दिया है चार अनुपात पाँच। आप यहाँ देखिए आपका यहाँ क्या है भाई साहब, बी है तो बी के सामने यहाँ क्या है फोर है, यहाँ पर आपका बी है तो बी के सामने यहाँ क्या है आपका फोर है, तो यानी बी दोनों जगह आपका फोर फोर है, यानी इक्वल ही है, तो यहाँ पर कुछ करने का जरूरत नहीं है। अब देखिए ए के सामने कितना है तीन है, तो यानी ए का अनुपात तीन हो जाएंगे, ठीक है। वैल्यू बी कितना आपका, बी चार है तो बी चार हो जाएंगे, ठीक है। आपका सी कितना है बाबू, फाइव है तो फाइव हो जाएंगे, यानी इसका अनुपात क्या हो जाएगा तो तीन अनुपात चार अनुपात पाँच हो जाएगा। ये सिंपल था आपका, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएंगे, आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे, क्योंकि आपका बी के वैल्यू यहाँ भी फोर था और यहाँ भी फोर था, तो हमको कुछ करने की जरूरत नहीं था, जैसे है वैसे ही आंसर होगा। तो ए का आपका तीन है तो तीन होगा, बी आपका चार है तो चार होगा, और सी आपका पाँच है तो पाँच होगा, यानी आपका ऑप्शन ए आ जाएंगे। नेक्स्ट आपका है question number nine. Question number nine देखिए कह रहा है कि किसी यदि यदि कुर्सियों को पाँच सौ रुपये प्रति कुर्सी के दर से खरीद कर सात सौ रुपये प्रति कुर्सी के दर से बेचा जाए तो लाभ प्रतिशत क्या होगा। देखिए आप लोग पढ़ेंगे पहले एक फार्मूला पढ़ेंगे लाभ प्रतिशत का, तो यहाँ पर हमको फार्मूला की जरूरत नहीं है, आप समझिए ऐसे। देखिए क्वेश्चन है क्या कि पाँच सौ में खरीदे, ठीक है, पाँच सौ में खरीदे, बेचे कितना में, तो सात सौ में बेचे हैं, सात सौ में बेचे हैं। आप बता सकते हैं कि लाभ हुआ कि हानि हुआ? लाभ हुआ, सिंपल है कि पाँच सौ में खरीदे सात सौ में बेचे, यानी कम में खरीदे हैं ज़्यादा में बेचे हैं, तो आपको लाभ हुआ है। कितना का लाभ हुआ है तो आप देख सकते हैं कितना का लाभ हुआ है, दो सौ का लाभ हुआ है, क्योंकि पाँच दो सात सौ होता है, या सात सौ में से पाँच सौ घटा दीजिए कितना आएगा, दो सौ आएगा, यानी दो सौ का क्या हुआ, बेनिफिट हुआ है, ठीक है। पाँच सौ में खरीदे सात सौ में बेचे, तो कोई भी बता सकता है कि दो सौ का क्या है, लाभ हुआ है, यानी बेनिफिट हुआ है, ठीक है।
तो 200 आपको लाभ हुआ है, ठीक है। कितना रुपया में 200 लाभ हुआ है, तो भाई साहब 500 में खरीदे थे, उसी में हमको कितना लाभ हुआ, 200 लाभ हुआ। तो आपका 200 किसमें लाभ हुआ, 500 में, तो 500 हम नीचे करेंगे, ठीक है, और गुने 100 कर देंगे। ये आपका आ गया क्या, लाभ प्रतिशत। देखिए दो गो दो जीरो दो गो जीरो कट जाएंगे, पाँच से काटिए तो पाँच चौक बीस, यानी आपका 40 आ जाएगा। 40% इसका आंसर हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है question number ten. Question number ten है, क्वेश्चन पर यह क्या है कि क्या रहा है, यदि P को Q से 20% कम अंक प्राप्त हुए, क्या कह रहा है, P जो भाई साहब है ये P, ये Q है, ठीक है, कह रहा है P को Q से 20% अंक प्राप्त कम प्राप्त हुए हैं तो Q के P से कितने अंक प्रतिशत अधिक हुआ है। आप लोग का समझ आता होगा कि ठीक है भाई साहब कि P को Q से कितना 20 कम आता है, ये ठीक है 20% आपका कम आता है, तो Q का P से कितना अधिक होगा, तो 20% अधिक होगा। आप लोग यही सोचते होंगे कि भाई जितना कम है उतना ही तो अधिक होगा। हम बोल सकते हैं जैसे है कि P भाई साहब है वो Q से कितना है 20% कम है, तो उसको बोल नहीं सकते हैं क्या कि Q P से 20% अधिक है? नहीं, ऐसे नहीं होता है। हाँ रुपया में ठीक है कि 20 रुपया इसका ज़्यादा है तो तुम्हारे पास 20 रुपया कम है, ऐसे हम कह सकते हैं, लेकिन आपका परसेंटेज में ऐसे नहीं होता है। देखिए हम मान लेंगे एक, देखिए P है या भाई साहब Q है, तो करा क्या P को Q से, तो Q को हम मान लेंगे 100%, ठीक है, Q क्या मानेंगे हम 100%, ठीक है, 100 मानेंगे। तो कह रहा है मान लीजिए Q के पास 100 रुपया है, ठीक है, तो कह रहा है 20% कम किसको है, P को है। आपको पता है कि 100 का बीस परसेंट, बीस परसेंट कितना होता है, 20 ही होता है, तो 20 कम कीजिएगा तो कितना आएगा आपका 80 आएगा। यानी Q आपका 100, Q के पास 100 रुपया है तो P के पास कितना आपका 80 रुपया है, कह सकते हैं। तो आप बताइए परसेंट में बताना आपको कि ये इससे कितना ज़्यादा है और आपका Q P से कितना ज़्यादा है, तो आप भाई साहब 80 तो 20 सौ होता है, तो 20 ज़्यादा है, तो 20 ज़्यादा तो है लेकिन कितने में है, तो 80 में है, कितने में है, 80 में है। तो यानी हम करेंगे क्या, यहाँ पर कर देंगे बीस बटे अस्सी कर देंगे, क्यों, क्योंकि 20 ज़्यादा है और कितने में ज़्यादा है, तो आपका 80 में ज़्यादा है, तो करेंगे बीस बटे अस्सी और गुने कर देंगे 100, यानी बीस चौक अस्सी पच्चीस चौका सौ, आपका आ जाएगा 25%। देखिए कैसे किए हैं, ठीक है, P है भाई साहब, ये Q है, Q का मान लिया हम 100, तो ये हो जाएगा आपका 80, क्योंकि 20% आपका कम है, तो हम जानते हैं 100 का 20% कितना होता है, 80 होता है। अब देखिए ये कितना ज़्यादा है, तो ये आपका ज़्यादा है 20, 20 ज़्यादा है, कितना में ज़्यादा है 20, तो 80 में 20 अधिक है, और गुने कर देंगे 100, आपका कितना आ जाएगा बीस चौका अस्सी और चार से काटिए तो पच्चीस चौका सौ, पच्चीस चौका सौ, आपका कितना आ जाएंगे, पच्चीस परसेंट आ जाएंगे। तो ऐसा नहीं है कि पी, पी क्यू से बीस परसेंट कम है तो आपका क्यू पी से बीस परसेंट अधिक हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो कितना आएगा आंसर, पच्चीस परसेंट आएगा। तो आज के बाद I hope ऐसा प्रश्न को आप गलती नहीं करेंगे। कोई भी प्रश्न हो आपको इस तरह से, जैसे बीस परसेंट कम का, मान लीजिए बीस परसेंट अधिक आता, फिर भी हम तब के ऐसे ही बनाते, हम्म, आपका आंसर ऐसी ऐसी क्वेश्चन को बनाते। तो ऐसा नहीं है कि इससे बीस परसेंट अधिक है तो ये इससे बीस परसेंट कम हो जाएंगे, ये आपका डिफरेंट होता है। हाँ, पैसा रहे तो आपका ठीक है, अंतर दोनों में सेम ही होगा, लेकिन परसेंटेज में आपका सेम नहीं होता है। तो ये, ये था आपका आज का टेन प्रश्न। तो I hope आप लोग को समझ में आ गए होंगे। यदि आपको किसी भी प्रश्न में डाउट है, किसी भी सोल्यूशन के में डाउट है आपको, तो इसे हम दोबारा आप पूछ सकते हैं, आप कमेंट करके बता सकते हैं, आप टेलीग्राम पर दोबारा आप क्वेश्चन को पूछ सकते हैं, वहाँ पर आप हम दोबारा आपको समझाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, thank you, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना।